Hello my dears, nowadays we are studying about the early man's growing food, how he came to know about foods. तो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कैसे उसने औजार बनाए, इनकी सहायता से वो खेतों को जुताई करता था, सीडिंग करता था सीड्स की, पेड़ों को काटता था, ठीक है। और उसने जो नया इन्वेंशन तरीका खोज निकाला औजार बनाने का, उसमें कुछ पुरापाषाण काल के भी औजार पाए जाते हैं और इस समय के जो औजार थे थोड़ा एडवांस थे। Pottery, the Neolithic man discovered that certain crops such as wheat and rice could be stored for longer period of time. जो न्यूलिथिक मैन था उसने ऐसा तरीका खोज निकाला या उसने ऐसे पाया कि जो कुछ फसलें हैं जैसे गेहूं और चावल, इसको हम लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। A food production, food production increase due to farming, ठीक है। तो जैसे जैसे फार्मिंग इंक्रीज हुई वैसे फूड प्रोडक्शन का भी इंक्रीज हुआ, वृद्धि हुई। The need to store the surplus food also arose. तो जो सरप्लस फूड, बचा हुआ फूड होता है, भोजन होता है, उसको हम कहाँ स्टोर करें, इसकी भी डिमांड बढ़ी। Containers were needed to store extra grains. जो एक्स्ट्रा ग्रेन्स बच जाता था, एक्स्ट्रा अनाज बच जाता था, उसको स्टोर करने के लिए कंटेनर्स की आवश्यकता पड़ी। At first baskets woven from wild grass were use. सबसे पहले उन्होंने जंगली घास से कुछ टोकरियां बनाई, टोकरियों को बनाना सीखा, उसमें भोजन को जो अनाज बचा हुआ था उसको स्टोर करना सीखा। They were then plastered with clay and dried in the sun. इसके बाद उन्होंने मिट्टी को, उस टोकरी जो थी उसको मिट्टी से प्लास्टर कर दिया, ठीक है, उसको लेप लगा दिया मिट्टी से और उसको धूप में सुखा लिया। Later people learn to use fire to bake clay vessels. बाद में लोगों ने जो क्ले वेसल्स, मिट्टी के बने हुए बर्तन होते थे, उनको आग में पकाना सीख लिया। Bake clay vessels. These were use for both storing grains and cooking food. अब जो ये आग से पका लेते थे मिट्टी के हुए बने बर्तन, उनसे दोनों ही काम कर लेते थे, उसमें अनाज को भी स्टोर कर लेते थे और उसमें भोजन को पका भी लेते थे। Vessels were initially made by turning by hands. ठीक है, जो वेसल्स होते थे इनको हाथ से बनाया जाता था। Gradually wheel turned pottery began to be use. जल्दी ही पहिए का आविष्कार करके उन्होंने पोट्री बनाना सीख लिया। Invention of wheel.
Wheel was a remarkable invention of the Neolithic age. Neolithic age का व्हील सबसे महत्वपूर्ण रिमार्केबल इन्वेंशन था, आविष्कार था। Like fire, the invention of wheel brought about a great change in the life of the stone age people. आग की तरह पहिए के आविष्कार ने भी जो पाषाण काल के लोग थे उनके जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तन लेके आया। Where the wheel was invented is still a mystery. पहिए का आविष्कार कहाँ हुआ था या कैसे हुआ था आज तक एक रहस्य है, मिस्ट्री है। It is believed, ऐसा माना जाता है, that a log of wood or stone rolling down hill may have given the idea of a wheel to the people. जैसे कोई एक बड़ा मोटा लकड़ी का लट्ठा हो सकता है पहाड़ी से लुढ़कता हुआ नीचे गिरा हो या नीचे गया हो, जिससे उनको एक पहिए के आविष्कार का एक आइडिया मिला। उस समय के जो लोग थे तो उनको एक पहिए के आविष्कार की विचारधारा मिली। Wheel improved transport and quickened the pace of development. इससे ट्रांसपोर्ट में डेवलपमेंट हुआ और जो उसकी गति थी उसको भी और स्पीड मिली। ठीक है, विकास की गति को भी स्पीड मिली। With the help of wheel heavy object could be transported easily. पहिए की सहायता से जो बहुत हैवी ऑब्जेक्ट हुआ करते थे, भारी भरकम चीज़ें हुआ करती थी, उसको भी वो आसानी से एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे ले जा सकते थे। The potter's wheel improve the process of making pots. और जिन्होंने पोटर्स व्हील बनाया, बर्तन बनाने के लिए जो व्हील बनाया, the potter's wheel improve the process of making pots, उससे उन्होंने बर्तन बनाने सीखे। An interesting point to be noted is that the potter's wheel of today is almost the same as the one used in the Neolithic period. और बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट, रुचिकर बात यह है कि जिस प्रकार पहिए से एनिशियंट टाइम में, नियोलिथिक पीरियड में लोग औजार बनाते थे, बर्तन बनाते थे, तो आज भी उसी पहिए का, उसी टाइप के पहिए का आविष्कार करके बर्तन बनाए जाते हैं। At later stage the wheel was also use for spinning and weaving. बाद में पहिए का यूज स्पिनिंग और वीविंग के लिए भी किया जाने लगा। People began using cotton and wool yarns to weave cloths and gradually gave up wearing cloths made of animal skin and leaves. लोगों ने जल्दी ही कॉटन और वूल यार्न्स से बने हुए कपड़े बुनने सीख लिए और उन्होंने जो जानवरों की खाल से या पत्तियों के बने हुए कपड़े पहनते थे उनको छोड़ दिया। Give up towards a settled life, कैसे एक स्थायी जीवन की तरफ मुड़ने लगे।
With the advent of agriculture, human being started to settle down permanently in groups and began to live in villages. जैसे जैसे उसने कृषि का आविष्कार सीखा, वैसे ह्यूमन बीइंग स्थायी रूप से एक जगह समूह में रहने लगा और गांव बना के रहने लगा। The first man made house were mud huts with thatched roofs. सबसे पहले मिट्टी या कीचड़ से घर बनाने शुरू किए, जो जिनकी रूफ्स होती थी वो थैच्ड, छप्पर घास फूस के बने हुए थे, thatched roof. The houses were built close together and were often surrounded by mud walls. जो घर उसमें बनाते थे अक्सर बहुत ही आसपास बनाते थे और इनकी दीवारें मिट्टी से बनी होती थी। और थॉर्नी बुशेस अथवा कांटेदार झाड़ियों की विच सर्व्ड एज फेंस, जो चार दीवारी का काम करती थी। फैमिली एंड ट्राइब कल्चर, परिवार और आदिवासी संस्कृति। As people started living in such close groups, जैसे लोगों ने इतने आसपास पास समूहों में रहना शुरू किया, the concept और idea of family and tribe emerged. वैसे ही एक परिवार की विचारधारा, एक ट्राइब की विचारधारा उदय हुई। A group of families और tribes followed the same customs, rules and beliefs. तो एक समूह हुआ करता था, वो समूह या वो परिवार एक विशेष प्रकार के जो कस्टम्स होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, नियम होते हैं, विश्वास, उनको मानता था। There is not much evidence of the life of these early tribals who lead a simple life and stay close to nature. इनके बारे में बहुत अधिक जो एविडेंस हैं, सबूत हैं, वो नहीं प्राप्त हैं कि कैसे जो आदिवासी समूह के लोग हैं वो पास पास रहते थे और सिंपल जीवन जीते थे और प्रकृति के बहुत पास रहते थे। And whose customs and beliefs have not change much over the years. और उनके जो कस्टम्स है, रीति रिवाज और उनके विश्वास, वो बहुत सालों के बाद भी बहुत अधिक उसमें परिवर्तन नहीं हुआ। So by studying these types, इसलिए इन आदिवासी जो ट्राइब्स हैं उनका अध्ययन करके we can draw some conclusion, हम कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं about the life of the Neolithic people, जो नियोलिथिक पीपल्स थे उनके जीवन के बारे में, कैसे लोग रहते थे, तो हम आदिवासी जातियों का अध्ययन करके हम कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं। ऑक्यूपेशंस, व्यवसाय। Various occupation such as hunting, gathering, fishing, herding and farming were carried out of by the Neolithic people. बहुत सारे व्यवसाय जैसे हंटिंग, गैदरिंग, फिशिंग, हर्डिंग, ठीक है, शिकार करना, मछली पकड़ना, भोजन को इकट्ठा करना और खेती करना, ये बहुत सारे कार्य नियोलिथिक पीपल के द्वारा किए जा रहे थे। The natural The natural resources such as forest and water resources were jointly owned by the tribes. संयुक्त रूप से जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं, ठीक है, कौन कौन से? Land, forest and water resources were jointly owned by the tribes, ठीक है, संयुक्त रूप से ये उनको ओन करते थे। There was no concept of private property. उस समय व्यक्तिगत संपत्ति का कोई भी विचारधारा नहीं था। And hence there were no inequalities within the tribes in terms of wealth. इसलिए धन संपत्ति के आधार पे किसी के पास कोई ऐसी असमानताएं नहीं थी। जो भी उसमें आदिवासी समूह हुआ करते थे उसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव, संपत्ति को लेके असमानताएं नहीं थी। The leaders of the group were either old and experienced man और young strong and brave warriors. और इन समूहों के जो लीडर्स हुआ करते थे, जो इन समूहों का नेतृत्व करते थे, वो या तो उस समय का, उस समूह का सबसे बुजुर्ग बड़ा व्यक्ति होता था, अथवा young and strong brave warriors, कोई मजबूत बलवान योद्धा हुआ करता था। These leaders made the rules and regulations for the tribes. और यही लीडर आदिवासी लोगों के लिए कुछ नियम कानून बनाया करते थे। Okay, men and had occupation such as hunting, farming and herding और grazing large herds of animals. जो मैन हुआ करते थे, मेल पुरुष हुआ करते थे, मेल हुआ करते थे, वो क्या करते थे? उनका व्यवसाय था शिकार करना, फार्मिंग करना और जानवरों को, बड़े समूह के जानवरों को चराना। Women did some of the agriculture task. महिलाएं भी कुछ कृषि कार्यों का कार्य किया करती थी, जैसे सोइंग सीड, बीजों की बुआई करना, एंड हार्वेस्टिंग ग्रेन, और फसलों की कटाई छटाई करना, with the looking after household and their children. घर के कार्यों को भी देखती थी और अपने बच्चों को भी संभालती थी। They also looked after small flocks of animal. और जानवरों के जो छोटे छोटे झुंड होते थे उनकी भी देखभाल करती थी। Both men and women made pots, basket, tools, clothes and huts. महिला और पुरुष दोनों ही मिलकर टोकरियां, बर्तन, औजार, कपड़े और झोपड़ियां बनाया करते थे। ओके।